आपने गरीबों के घर नेताओं को खाना खाते हुए तो बहुत बार देखा होगा। आपने नेताओं को दलितों के घर जाकर खाना खाकर फोटो खिंचाकर लौटते हुए भी बहुत बार देखा होगा। मगर क्या आपने कभी किसी नेता को गरीबों और मजदूरों को अपने घर खाना पर बुलाकर खाना खिलाते हुए देखा है? शायद आपका उत्तर ना में होगा। मगर अब राहुल गांधी ने वो किया है जो एक मिसाल बन गया है। राहुल गांधी ने किसान और मजदूरों को अपने घर खाने पर बुलाया और उन्हें खाना खिलाया। सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी ने उनके साथ डांस भी किया। ये सब शुरू हुआ था 8 जुलाई से, जब राहुल गांधी हरियाणा के सोनीपत में किसानों के बीच पहुंचे थे। आइए आज हम इसी मुद्दे पर चर्चा करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर राहुल गांधी ऐसा क्यों कर रहे हैं और उन्हें गरीबों की सच में चिंता है या फिर वो सिर्फ नरेंद्र मोदी जैसे फोटोबाजी करने ही जाते हैं। नमस्ते, मैं जैकी यादव newsnasha में आपका स्वागत करता हूं। तारीख थी 8 जुलाई। राहुल गांधी सोनीपत के खेतों में किसानों के बीच पहुंच चुके थे। राहुल गांधी अपने जूते उतारकर खेत के भीतर घुस जाते हैं और दो किसानों से उनके खेती के बारे में पूछते हैं और उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि कैसे खेत उनकी जीविका का साधन है। राहुल गांधी उन दोनों किसानों के साथ ट्रैक्टर पर बैठ जाते हैं। राहुल गांधी ट्रैक्टर चलाने लगते हैं और वो दोनों किसान उनके अगल-बगल ट्रैक्टर पर ही बैठ जाते हैं। दोनों किसानों से चर्चा करने के बाद राहुल गांधी उन महिला मजदूरों के पास पहुंचते हैं जो खेत में धान रोपने आई हुई थीं। एक महिला मजदूर राहुल गांधी से कहती है कि उसे आंख से दिखाई नहीं देता। राहुल गांधी पूछते हैं, मोतिया हो गया है क्या? महिला मजदूर हाँ में जवाब देती है। राहुल गांधी उसे कहते हैं कि मैं आपका सही करा दूं। राहुल गांधी उस महिला मजदूर को एक दो बार कहते हैं उसकी आंखों को सही कराने के लिए। अब आशा है जल्द ही उनकी आंखें सही हो जाएंगी।
आपको दिखता नहीं? मोतिया मोतिया हो गया,
मोतिया हो गया जी इसका।
इस गरीबी में ना और के
हम दिखवा देते हैं, दिखवाएं?
दिखवा दो जी, इसे तो पता नहीं।
मैं दिखा देता हूँ।
ठीक है जी।
राहुल गांधी उन मजदूरों के साथ उनका खाना भी खाते हैं। उन्हीं महिला मजदूरों से एक मजदूर पूछती है कि आप कहाँ रहते हो, तो राहुल गांधी बताते हैं कि वो दिल्ली रहते हैं। तो वो महिला उनसे कहती है कि आप भी मुझे अपना घर दिखाओ। तो राहुल गांधी कहते हैं कि उनका घर है ही नहीं, उनका घर तो सरकार ने ले लिया है। इस बात पर मजाकिया अंदाज में वो महिला कहती है, तब तो फिर आप सरकार को ही दिखा दो। राहुल गांधी वहां बैठी उन सभी मजदूर महिलाओं की फरमाइश पर प्रियंका गांधी से उनकी बात कराते हैं। प्रियंका गांधी उन्हें अपने घर आने का निमंत्रण देती हैं।
आप नेताओं को उनकी भूलने वाली मेमोरी के कारण जानते होंगे। कुछ ही नेता होते हैं जो अपने वादों को याद रखते हैं, वरना नेताओं के वादों में कोई मायने नहीं होते हैं। मगर राहुल गांधी उन नेताओं में नहीं हैं। राहुल गांधी अपने वादों को लेकर पक्के हैं और वो जो भी कहते हैं वो करते भी हैं। ये बात यहाँ से समझी जा सकती है कि राहुल गांधी जिन मजदूर महिलाओं से अपने घर बुलाने का वादा करके आए थे, उन्हें एक सप्ताह के भीतर ही यानी 14 जुलाई को वो अपने घर बुला लेते हैं। उन सभी महिलाओं को हरियाणा के सोनीपत से दिल्ली लाया जाता है। दिल्ली आकर उन्हें दिल्ली घुमाया गया। उसके बाद वो सभी राहुल गांधी के घर पहुंचे, जहां सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी पहले से ही मौजूद थीं। सभी किसान और मजदूर महिलाओं को ससम्मान चेयर और टेबल पर बैठाया गया और उन्हें खाना परोसा गया। यहाँ गौर करने वाली बात यह है कि प्रियंका गांधी और सोनिया गांधी ने उनके साथ बैठकर ही खाना खाया। फोटोबाजी के चक्कर में नेता गरीबों के घर खाना खाने चले जाते हैं, मगर उन्हें अपने घर बुलाकर और उनके साथ खाना खाना एक बहुत ही बड़ी बात है। खाना पीना खाने के बाद उन सारी महिलाओं ने डांस किया और यही नहीं, प्रियंका गांधी और सोनिया गांधी को भी नचाया। सोनिया गांधी और प्रियंका गांधी ने उन सभी महिलाओं के साथ खूब ठुमके लगाए और सोनिया गांधी ने उन्हें अपने गले से भी लगाया। राजनीति में आज भी इतनी सुंदरता बची हुई है। वास्तव में राहुल गांधी राजनीति में एक अलग ही प्रतिमान गढ़ रहे हैं। जहां नरेंद्र मोदी की सरकार किसानों पर अत्याचार करते नहीं थकी, वहीं एक नेता है जो उन्हें अपना कंधा दिए खड़ा है। जहां मोदी सरकार ने किसानों को रुलाया, वहीं एक नेता है जो उनके आंसू पहुंच रहा है। राहुल गांधी ने किसानों से अपनी बातचीत का ये पूरा वीडियो Twitter पर शेयर करते हुए लिखा, सच्चे और समझदार हैं भारत के किसान, अपनी मेहनत भी जानते हैं, अपने अधिकार भी पहचानते हैं, ज़रूरत आने पर काले कानूनों के खिलाफ डट जाते हैं, तो साथ में एमएसपी और बीमा की सही मांग भी उठाते हैं। अगर हम उन्हें सुने, उनकी बात समझें, तो देश की कई समस्याएं भी सुलझ सकती हैं। राहुल गांधी देश में एक जननायक के रूप में उभर रहे हैं। लोग राहुल गांधी से आस लगाने लगे हैं। अब जब हर तरफ नफरत ही नफरत है, उस दौरान राहुल गांधी मोहब्बत की दुकान खोलकर बैठे हैं। यही वो कारण है जो उन्हें देश में एक जननेता की तरह समाज में स्थापित कर रहा है। इसमें एक सबसे बड़ी बात यह है कि राहुल गांधी झूठ का व्यापार नहीं करते हैं, वो जो कहते हैं उसे पूरा करते हैं। राहुल गांधी से जो भी मिलता है वो उनके व्यक्तित्व से बहुत ज़्यादा प्रभावित होता है। किसान और मजदूर महिलाएं इस बात का जीवंत उदाहरण हैं। आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही। जल्द ही मिलते हैं एक नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।
आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर।